नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में बात करेंगे कि हम न भूलते हैं न माफ़ करते हैं, देश के दुश्मनों को ठिकाने लगाने के लिए खुफिया एजेंसियों का मिशन खल्लास। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। क्या भारत एक खुफिया ऑपरेशन में लगा हुआ है? क्या भारत ने बदला लेने में इजराइल को भी पीछे छोड़ दिया है? ये ऐसे सवाल हैं जिस पर दुनिया भर में कई दिनों से चर्चा चल रही है। दरअसल बीते दिनों सोशल मीडिया पर अचानक ही एक खालिस्तानी आतंकी ट्रेंड करने लगा। गुरपतवंत सिंह पन्नू को लेकर मीडिया रिपोर्ट के हवाले से दावा किया जाने लगा कि अमेरिका में एक सड़क दुर्घटना में पन्नू की मौत हो गई। देखते ही देखते एनएसए अजीत डोभाल की तस्वीरें भी वायरल होने लगी। इसके साथ ही लोगों की तरफ से पन्नू के भड़काऊ वीडियो शेयर करते हुए कहा जाने लगा कि देश के दुश्मनों का यही हश्र होगा। हालांकि बाद में ये साफ हो गया कि पन्नू अभी जिंदा है और सड़क दुर्घटना में मौत की बातें केवल अटकलबाजी थी। हालांकि देश के दुश्मनों को उसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए विभिन्न देशों की सीक्रेट एजेंसियों की तरफ से इस तरह के ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता रहा है। एक एक कर हो रही मौत की क्रोनोलॉजी। भारत पर हमला करने वाले पाकिस्तानी और खालिस्तानी आतंकी चुन चुन कर मारे जा रहे हैं। पहले तो निशाने पर पाकिस्तान के आतंकवादी ही थे, लेकिन अब तो तीन देशों में बैठे भारत के मोस्ट वांटेड खालिस्तानी आतंकवादियों को भी ठिकाने लगा दिया गया है। अब ये आपसी लड़ाई में मरे हैं या किसी सीक्रेट ऑपरेशन में, ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि दुनिया में एक बड़ा खेल चल रहा है। पिछले कुछ महीनों में भारत को तोड़ने के सपने देख रहे तीन बड़े खालिस्तानी आतंकियों को मार दिया गया है। सबसे ताज़ा मामले में कनाडा में कुख्यात खालिस्तानी हरदीप सिंह निज्जर को दो अज्ञात लोगों ने गोली मार दी। हरदीप सिंह निज्जर एक खतरनाक खालिस्तानी आतंकवादी था। निज्जर की हत्या कोलंबिया के ब्रिटिश प्रांत में हुई। 2020 में भारत के गृह मंत्रालय ने निज्जर को आतंकवादी घोषित किया। इससे एक महीने पहले 6 मई को इसी तरह परमजीत सिंह पंजवार लाहौर के सनफ्लावर सोसाइटी में अपने घर के पास अपनी नियमित मॉर्निंग वॉक पर था। एक बाइक पर सवार दो बंदूकधारियों ने गोलियां चलाई और Khalistan कमांडो फोर्स के प्रमुख खून से लथपथ होकर गिर पड़ा। इतना ही नहीं, पिछले हफ्ते Khalistan के एक प्रमुख प्रतिपादक और अलगाववादी अमृतपाल सिंह के हैंडलर अवतार सिंह खांडा का ब्रिटेन के एक अस्पताल में निधन हो गया। खांडा को हाल ही में टर्मिनल कैंसर का पता चला था, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि उनकी मौत का कारण जहर बताया गया। जनवरी में लाहौर के पास एक गुरुद्वारे के परिसर में हरमीत सिंह उर्फ हैप्पी पीएचडी की हत्या कर दी गई। हरमीत सिंह नार्को टेरर और खालिस्तानी आतंकवादियों की ट्रेनिंग और ट्रेनिंग देने में शामिल था। वह 2016-17 में पंजाब में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के नेताओं की हत्या में शामिल था। निज्जर, पंजवार, खंडा और हरमीत उन चार प्रमुख खालिस्तानी आतंकवादियों में शामिल हैं जिनकी हाल के महीनों में विदेश में रहस्यमयी तरीके से मौत हो गई। कनाडा के विश्व सिख संगठन ने मंगलवार को हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारतीय खुफिया एजेंसियों की भूमिका का आरोप लगाया।
एक्टिव हुए खालिस्तानी और फिर इन मौतों की टाइमिंग भी काफ़ी दिलचस्प है। Khalistan समर्थक गतिविधि में हाल के वर्षों में वृद्धि देखी गई है। यूके, कनाडा, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया में स्थित खालिस्तानी आतंकवादियों ने अलगाववादी आग को हवा दी है। अभी पिछले हफ्ते कनाडा में कई जगहों पर Khalistan समर्थक रैली के पोस्टर देखे गए, जिसमें उन्नीस सौ पचासी में एयर इंडिया बम धमाकों के कथित मास्टरमाइंड तलविंदर परमार का महिमा मंडन किया गया था। पोस्टर में खालिस्तानी आतंकवादी को शहीद भाई तलविंदर परमार के रूप में संदर्भित किया गया था और 25 जून को दोपहर साढ़े बारह बजे एक कार रैली का विज्ञापन किया गया था। भारत के वांटेड आतंकवादियों का पाकिस्तान में हो रहा सफाया। कुछ ऐसा ही आतंक की पनाहगाह पाकिस्तान का भी हाल है, जहां इन दिनों कोहराम मचा है। पाकिस्तान वैसे तो आतंकवादियों का सबसे महफूज पनाहगाह है, लेकिन इस बात से तो दुनिया पूरी वाकिफ है। लेकिन अब पाकिस्तान में आतंकवादी अपने घर में ही सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं। पाकिस्तान में आतंकी पर यादों को चुन चुन कर मारा जा रहा है, इसलिए पाकिस्तान का हर आतंकवादी इस वक्त सेफ हाउस की तलाश कर रहा है। भारत के सबसे वांछित आतंकवादियों में से एक इम्तियाज आलम उर्फ बशीर अहमद पीर पाकिस्तान के रावलपिंडी में मौत हो जाती है। फिर 26 फरवरी को अज्ञात लोगों ने पाकिस्तान स्थित आतंकवादी संगठन अल बद्र के पूर्व कमांडर सैयद खालिद रजा की हत्या कर दी। फरवरी में ही पाकिस्तान में एक और कश्मीरी आतंकी की हत्या की खबर आई। इस आतंकी का नाम खालिद राजा बताया गया। खबर तो ये भी है कि इसी डर से दाऊद इब्राहिम से लेकर हाफिज सईद ने खुद को अंडरग्राउंड कर लिया। कुछ दिन पहले ही पाक के पूर्व मेजर ने दावा किया कि भारतीय खुफिया एजेंसी RAW लाहौर में ऑपरेशन कर रही है। हालांकि इसको लेकर कोई पुष्ट जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। अपने दुश्मनों को कभी नहीं भूला करता मोसाद। 1980 और 90 के दशक में फिलिस्तीन समर्थक चरमपंथी गुटों के पास कई बार एक साथ एक गुलदस्ता आता था। साथ में आता था एक नोट, हम न भूलते हैं और न माफ करते हैं। उसके बाद उसके परिवार के किसी शख्स की हत्या हो जाती थी। ये इजरायल की खुफिया एजेंसी मोसाद का तरीका था। कहा जाता है कि इजरायल के दुश्मन पाताल में भी छुप जाते तो मोसाद उन्हें ढूंढ लाती। 6 सितंबर 1972 को वो तारीख जब सभी लोग अपने टेलीविज़न से चिपके हुए थे। जर्मनी के म्यूनिख शहर में ओलंपिक चल रहा था, लेकिन उस दिन लोग खेल नहीं देख रहे थे, बल्कि वहां जिंदगी और मौत की लड़ाई चल रही थी। फिलिस्तीन के चरमपंथी संगठन के कुछ सदस्यों ने इजरायल के खिलाड़ियों को बंधक बना लिया था। इस संगठन का नाम ब्लैक सितंबर था। इन लोगों ने इजरायल दल के दो सदस्यों की हत्या कर डाली और बाकियों को छोड़ने की एवज में 200 फिलिस्तीनियों की रिहाई की मांग कर डाली। जर्मनी पशुपेश में था। चांसलर ने इजरायली पीएम को फोन मिलाया और इस घटना को लेकर जानकारी दी। उन्होंने दो टूक जवाब दिया कि इजराइल आतंकवादियों को कोई भी मांग नहीं मानना चाहेगा, चाहे उसके लिए उसे कोई भी कीमत चुकानी पड़े। फिर अचानक टीवी पर एक खबर फ्लैश हुई कि बंधक खिलाड़ियों को बचा लिया गया है, लेकिन अगली सुबह पता चला कि ये खबर झूठी थी और चरमपंथियों ने नौ खिलाड़ियों को मार डाला। खिलाड़ियों की हत्या का आरोप दो आतंकी संगठनों पर लगा और इसे अंजाम देने वाले ग्यारह लोगों की लिस्ट भी सामने आई जो दूसरे देशों में छिप गए थे। इजराइल इन सभी आतंकियों को मौत देना चाहता था। इसका काम खुफिया एजेंसी मोसाद को सौंपा गया। इस मिशन को रैथ ऑफ गॉड का नाम दिया गया।
मोसाद की टीम ने एक के बाद एक सभी आतंकियों के ठिकाने का पता लगा लिया और एक एक कर सभी आतंकियों को मौत के घाट उतारना शुरू कर दिया। पाकिस्तान में घुसे कमांडोज। 21 साल पहले आतंकी संगठन अलकायदा ने अमेरिका पर खौफनाक हमला किया था, जिसे कम से कम 3000 लोगों की मौत हो गई थी, जिसे देख पूरी दुनिया हैरान रह गई। उन्नीस ग्यारह के हमलों के बाद दो दशकों में वॉशिंगटन ने हमलों के अपराधियों की तलाश की और उन्हें दंडित किया। हालांकि इसमें समय लगा, लेकिन अमेरिका अपने लक्ष्य पर अडिग रहा। कुछ मुख्य देशों को जेल भेजा जा चुका है। कोई ओसामा बिन लादेन या अयमान अल जवाहिरी की तरह मारा गया। 2001 में जब अलकायदा ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला किया तो उसका शीर्ष नेता ओसामा बिन लादेन था। अलकायदा ने मूल रूप से अमेरिका के वजूद को ही झकझोर कर रख दिया था। उन्नीस ग्यारह हमलों के मुख्य साजिशकर्ता बिन लादेन को 2 मई 2011 को अमेरिकी नौसेना के जवानों ने मार गिराया था। बिन लादेन पाकिस्तान के एबटाबाद में छिपा था, लेकिन वो अमेरिकी खुफिया विभाग की नज़रों से नहीं बच पाया। अमेरिकी सेना ने उस अड्डे में प्रवेश किया और अलकायदा के शीर्ष नेता को मार गिराया। यह ऑपरेशन नेपच्यून स्पीयर को अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के समय में अंजाम दिया गया था। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहे Prabhasakshi के साथ।